देखा जाए तो बुंदेल खंड में अब ऐसी कोई भी चीज नहीं बची जो यहां ना पाई जाती हो यहां की प्राकृतिक खुबसूरती और संस्कृती पूरे दुन्या में मशूर है जिला हमीरपूर के रहने वाले सूरज सिंग वैसे तो पेशे से अध्यापक हैं साथ ही वह खेती बाड़ी में भी काफी रूची रखते हैं उन्होंने एक ऐसी चीज को यहां की मिट्टी में उगा दिया जिसके बारे में गाउं के रहने वाले लोग सोच भी नहीं सकते उस बीच की खास बात या है कि उसकी खेती ठंडी जगा में होती है जिसका नाम है स्ट्रॉबेरी इसे हिंदी में ज़रबरी भी कहते हैं या फल जाद तर गर्मियों के मौसम में शहरों में बिकते वे आपको नजर आ ही जाएंगे यह इस्ट्राबेरी क्या है? इस्ट्राबेरी एक फल है और इसे मलब है जिससे घावाव हो जाएं तो इससे भरते बहुत जल्दी है अगर इसका सेवन करें और बच्चे बहुत पसंद करते हैं चोटे-चोटे बच्चे यहां तो नहीं है वैसे इस सहरों में ज्यादा मिल शोटमा जाते हैं जैसे दो बज़े स्कूल बंद हो गया ज़र पगए खाना अना खाते पर साम्टकि यहीं तो कहती फाएं और काई-के खेटी करते हैं और बागलगे हैं मुशनमी हैं में अम्रूद है और यही सब्चिती आप देख रहे चाथ रहते हैं तो हंतेषी पहले जाएने खेती एनने भीज, सब को अचकरते रहे हैं वहुझा बहुत हैं, जो अपना देख लेती हैं, इससे भी अन्ने आए हो जाती है तो लगा कि यहां उगा के देखते हैं अगर हो रही है तो जब आप नहीं लगाए थे तो खाया था पहले लाते थे अपने घार में पहले खाया है यहां तो नहीं यहां थे थे मगर अब राठ में आने लग गया है और यह सकता महाओ यहिंसाल एक इस साल कितने लगाने वाले हैं इस साल इसी से बहुत तयार करेंगे अब देखो कितनी हो जाती है खाथ पानी क्या-क्या लगाओ में खाद पानी क्या लगता है इसमें काद इसमें कुछनी डाला है गोबर के खाद डाली थे मनलब सद्द जयविक कर रहा हैं। अइडिया कंसे आया था सिट्रावेरी खेती करने का। इस्टावेरी पताजी गए थे MP में, तो वहां देखी उन्होंने खेती, बढ़ी हल खेती हो रही है और फाइदा भी बहुत है, उलावाई इसकी किमत है, एक किलो की किमत है नहीं राठ में, तेंसो रुपे से लेकर के पंसो रुपे तक है, और एक पौधे में, एक किलो से पाधन है इसका, तो आपने बेंचा ही है कि, नहीं कुछ बेंचे हैं, वाकरी तो ऐसा है, सब लोग आते रहे, इस वर्स ट्राल था, तो खाने खाने में चले गए, कुछ बच्चे भी खाते रहे, नहीं पोधा आते हैं, यहें वो ट्रेड अली थी, जी, तो उसमें आया थ का रेट की मिले थी, जी, दस रुन पर जाते हैं, और सेजनली है, यह डिसमबर से माज तख इसमीं तर फल आते हैं, लगाए का बज्जा आते हैं, यह एक महज़ा में लगा पहले, जी लगाई तो नॉमबर में चुरु आते हैं, एक महने में फल देने लगते हैं, चार भल स्ट्रॉबरी दिखने में जितना आकर्षित लगता है उतना ही खाने में भी स्वादिश्ट होता है इसका खट्टा मीठा स्वाद लोगों को खास करके बच्चों को खुब पसंद आता है साथ ही इसकी खुश्बू भी मन को लुभा देती है इतना ही नहीं स्ट्रॉबरी सेहत के लिए भी काफी फायदे मन्द होता है इसमें बहुत सारे पोशक तत्व जैसे विटामिन सी, एंटी ऑक्सिडन्ट, एंटी इंफ्लेमेटरी, फॉलेट, मैगनीशियम और पोटैशियम भरपूर मात्रा में होते है यह शरीर में होने वाली कई समस्याओं को दूर करने में मदद करते हैं वजन कम करने से लेकर कैंसर जैसी गंभीर बिमारी से बचाओ करने में भी यह फल काफी मददकार होता है यहां राठ में आसानी से मगर अब ज्यादा होगा तो कनपुर भेजना पड़ेगा नहीं तो राठ में उतनी वह नहीं मारकेट जैसे अमरूद हमारा और यह आम हैं सब बाहर जाता है यहीं से केरटों में चतर पर वहां कि लोग आते हैं गाड़ी लेकर गए तो भर ले ज किसानों की आमदनी दुगनी हो तो गेहों और चने सुत्युनी होगी ऐसी फसले मगाने पड़ेंगे जब होगी खबर लहरिया आपकी खबर आपकी भासा